निखिल और काव्या दोनों मिहिर की तरफ ही देख रहे थे निखिल जो इतनी देर से सोच रहा था कि आखिर मिहिर किसे कॉल कर रहा है अब निखिल से और रहा ने गया तो निखिल ने मिहिर से पुछा मिहीर सर आप इतने important discussion की बीच में किसे call करने लगे मिहीर ने निखिल की बात सुनकर कावया की तरफ देखा और कहा मैंने Mr. Harish Rawat को call किया हरी श्रावत नाम सुनकर कावया बिलकुल शौक्ड हो गई और एक टक मिहीर को देखने लगी कावया ने अपने मन में सोचा ऐसा क्या हो गया जो अचानक से मिहीर सर बॉस के पास call कर रहे इससे पहले निखिल और कावया में से कोई मिहीर से कुछ पूछ पाता उससे पहले ही हरी श्रावत ने call रिसीव कर लिया मिहर ने सोच लिया था कि वो हरीश रावत से अपनी आइडेंटीटी नहीं चिपाएगा और मिहर ने बिना किसी जिजक के पूछा हेलो, क्या ये नमबर मिस्टर हरीश रावत का है हरीश रावत ने मिहर کی آवाज सुनी लेकिन वो मिहर को पहचान नहीं पाए अपने मुझे कैसे कॉल कर लिया जहां तक मुझे पता है हम पहली बार कॉल पर बात कर रहे हैं और मेरे पास आपका नंबर भी नहीं है तो आपको मेरा नंबर कहां से मिला लेकिन मिहीर ने बड़ी ही चतुराई के साथ उसके सवाल को इग्नोर करते हुए कहा जब आप हमारे बिष्ट परिवार के लिए इतना सब कुछ करते हैं तो क्या मैं आपसे बात करने के लिए आपका नंबर भी नहीं पता कर सकता मिहीर की बात सुनकर उसने काफी नर्मी से कहा मिहीर बड़े ही द्यान से उसकी बाते सुन रहा था क्योंकि उसे उसके शब्दों पर भरोसा नहीं था मिहीर को नहीं पता कि हरीश सच में बिष्ट परिवार के लिए लॉयल है या नहीं लेकिन अभी उसने जो बोला उसमें मिहीर के लिए ये बात सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थी कि वो मिहीर की बात मानेगा और उसकी हेल्प जरूर करेगा मिहीर ने उसकी बात पकड़ी और कहा क्या सच में आपने अभी अभी जो बोला है आप वो करेंगे? मिहीर ने जब इस तरह से एक बात पर जोड़ देकर हरीश से पूछा तो उसको अपनी कही बात पर थोड़ा पच्टावा हुआ और उसने अपने मन में सोचा कहीं मैंने ये बात बोलकर कोई गलती तो नहीं कर दी पता नहीं अब ये मिहीर बिष्ट मुझसे क्या करवाएगा? वो अपने मन में ये सोची रहा था कि तभी मिहीर ने कहा हलो आपको मेरी बात सुनाई तो दे रहे हैं न? क्या सोचने लगे आप? हलो आपको आवाज आ रही मिश्टर रावाद? उसने मिहीर की बात सुनकर कहा इतना बोल कर उसने अपने मन में कहा में तो समझ रहा था कि ये मिहीर बिष्ट भी अपने बाई साहिल बिष्ट की तरह ही होगा लेकिन इसकी बातों से तो मुझे ये कुछ ज़्यादा ही दिमागी और इंटेलिजेंट लग रहा है इसकी बात करने का स्टाइल बिलकुल अलग है मिहीर ने तुरंत उसकी बात सुनकर कहा जे हाँ आप बिलकुल मेरी मदद कर सकते हैं क्योंकि मैं जो आपसे काम कहने जा रहा हूँ वो आपके अंडर ही आता है निखिल को मिहीर की बाते बिलकुल भी समझ नहीं आ रही थी और वहीं काव्या जो मिहीर को देखती जा रही थी और काव्या ने अपने हाथों को रगड़ना स्टाट कर दिया था क्योंकि काव्या और निखिल दोनों कोई नहीं पता था कि मिहिर ने हरीश के पास कॉल क्यों किया है काव्या बहुत ज्यादा घबराई होई थी तब ही काव्या ने अपने मन में कहा पता नहीं मिहिर सर ने बॉस के पास कॉल क्यों किया है जब हरीश ने मिहीर की बात सुनी तो अब वो अपनी बात से पीछे नहीं हट सकता था और उसने मिहीर से कहा मिहीर ने तुरंट कहा आप बिष्ट ग्रुप में काम करने वाली इन सभी लड़कियों के उन जासूसी कबूतर और्गिनाइजेशन को देखते है ना जो बिष्ट ग्रुप के लिए काम करती है उनमें से आपकी एक कबूतर है जिसका नाम है काव्या हरीश ने जैसे ही काव्या का नाम सुना वो तुरंट ही उसे पहचान गया और उसने मिहीर से कहा मिहीर ने उसकी बात सुनकर काव्या की तरफ देखा और कहा हाँ तो काव्या अब मेरे स्टोन शॉप की मैनेजर बन गई है तो क्या अभी भी आपको ऐसा लगता है कि उन्हें आपके इस कबूतर और्गनाइजेशन के साथ जासूसी वाला काम करना चाहिए मिहीर की बात सुनकर हरीश जो काफी ज्यादा चालाख है उसे समझ में आ गया था कि मिहीर ने अपनी बात मनवाने के लिए किस तरह से उससे बात की और अब मिहीर आगे क्या बोलने वाला है फिर भी उसने अंजान बनते हुए कहा मिहीर ने हां में सिर हिलाया और काविया की तरफ देखा काविया मिहीर को देखती ही जा रही थी मिहीर ने कहा देखिये मैं ये चाहता हूँ कि आप काविया को अपने इस काम से हटा दीजे और काविया की चिप को डिसकनेक कर दीजे अब से वो सिर्फ मेरे शौप की मैनेजर और मेरी असिस्टेंट के तोर पर काम करेगी काव्या ने जैसे ही मिहिर की बात सुनी काव्या के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई और काव्या के दिल में मिहिर के लिए जो इज़त थी वो और ज्यादा बढ़ गई मिहिर की बात जैसे ही उसने सुनी वो बिल्कुल शौक्ड हो गए क्योंकि मिहिर ने जो बात बोली थी उसे अकेले वो नहीं बदल सकता था क्योंकि जो रूल बनाए गए थे वो मिस्टर मोहन बिष्ट ने बनाये थे जब हरीश ने मिहीर की बात का कोई जवाब नहीं दिया, तो मिहीर को फोन पर उस सन्नाटे से साफ समझ में आ रहा था कि वो इस टाइम क्या सोच रहा होगा, क्योंकि मिहीर अपने डैड को बहुत अच्छी तरह से जानता है, और ये रूल मिहीर के डैड नहीं बनाया था, लेकिन मिहीर ये बात जानता था कि उसके कहने पर अगर हरीश ने काव्या को उस और उस विस्फोटक चिप से आज़ाद कर दिया, तो शायद उसके डैड उसे ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे, मिहीर ने कहा, हेलो, हरीश कहीं आप अपनी कही हुई बात से मुकरने के बारे में तो नहीं सोच रहे हैं न, आपने कहा था कि आप बिश्ट परिवार के लिए सब कुछ करने को तयार हैं, तो ये काम तो आपके अंडर ही आता है, है न, तो आप जल्दी से काव्या की उस विस्फोटक चिप को बंद कीजे और उसे अपने और्गनाइजेशन से रिलीज कीजे, मिस्टर हरी शरावत मिहीर से और कोई बहस नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने गेहरी सांस ली और कहा, ठीक है, मैं दस मिनट के अंदर ही काव्या को रिलीज कर दूगा, और इसकी चिप भी रिमूब कर दूगा, इतना बोलकर हरी शरावत ने कॉल डिसकनेट कर दिया, मिहीर ने जैसे ही हरी शरावत की बात सुनी, मिहीर काफी ज़्यादा खुश हुआ और मिहीर ने अपने मन में कहा, मैंने तो बिल्कुल सोचा ही नहीं था, कि मिस्टर हरी शरावत मेरी बात से इतनी जल्दी सहमत हो जाएंगे, मैं तो सोच रहा था मुझे बड़ी रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी, लेकिन ये तो बड़ी जल्दी मेरी बात मान गए, मिहीर की बात सुनकर काव्या की आँखों में आँसु आ गए, लेकिन काव्या ने अपने एमोशन्स को कंट्रोल करते हुए कहा, नहीं सर, क्या सच में आपने अभी जो बोला वो सच है, आपको अभी भी मेरी कही हुई बात याद थी, आप अपना प्रॉमिस नहीं भूले थे, मिहीर ने हाँ मैं सिर हिलाते हुए कहा, हाँ मुझे याद था, मैं नहीं भूला, और तुम अब बिल्कुल टेंशन मतलो, दस मिनट में तुम इस और्गनाइजेशन से पूरी तरह से आजाद हो जाओगी, रिशब के घर में, धरा ने रिशब की तरफ देखा, जो अभी तक बिल्कुल चुपचाप खड़ा था, और जैसे ही रिशब ने देखा, कि धरा वहां रुकने में हिच-किचा रही है, रिशब ने कहा, अरे वा, अगर मम्मी और दादी ने मिलकर खाना बना लिया, तो इसका मतलब आज तो हम लोगों को टेस्टी खाना खाने को मिलेगा, है ना मैम? धरा रिशब की बात सुनकर उसकी तरफ देखने लगी, और तभी रिशब ने कहा, तो पर ठीक है, मैं और धरा मैम जाकर डाइनिंग टेबल पर खाना लगाते हैं, और आप दुनों आराम से नीचे आईए, रिशब की मम्मी ने जैसे ही रिशब की बात सुनी, उन्होंने हा में सिर हिलाते हुए कहा, हाँ ठीक है, जाओ तुम दोनों, जाकर खाना लगाओ, बस हम लोग कुछी देर में आते हैं। धरा अभी भी वहीं पर खड़ी थी, और तभी रिशब ने धरा का हाथ पकड़ा और कहा, चले मैं। धरा ने रिशब की तरफ देखकर हां में सिर हिलाया, और वो दोनों नीचे आकर डाइनिंग टेबल पर खाना लगाने लगे। धरा रिशब से ज्यादा बात चीत नहीं कर रही थी, क्योंकि धरा अभी कल की बात को लेकर थोड़ा अपसेट थी, तभी रिशब ने धरा की तरफ देखकर कहा, क्या होँ धरा तुम इतनी चुप के हों। धरा ने नामें सिर हिलाते हुए कहा, कुछ नहीं बस ऐसे ही। धरा नहीं चाहती थी कि फिर धरा जल्दबाजी में आकर कुछ ऐसा वैसा बोल दे और रिशब फिर से उससे गुस्सा हो जाए। इसलिए धरा अब बहुत सोच समझ कर रिशब से बात कर रही थी। और जहां तक हो सकता था, धरा रिशब के साबने चुपचाप ही खड़ी थी। रिशब ने भी ज्यादा धरा से कुछ नहीं कहा, और वो चुपचाप खाना लगाने में बिजी हो गये। और तभी रिशब की मम्मी और धरा की दादी एक साथ नीचे आई और सब ने एक साथ बैट कर डिनर किया। डिनर करते करते काफी अधेरा हो गया तो रिशब की मम्मी ने रिशब को धरा और धरा की दादी के साथ उन्हें घर तक छोड़ने के लिए कहा और रिशब उन दोनों को उनके घर छोड़ने चला गया मिहिर, निखिल और काव्या, इन तीनों ने दस मिनट तक आपस में बाते की और जैसे ही दस मिनट पूरे हुए, मिहिर ने काव्या की तरफ देखकर पूरे confidence से कहा मैं हमेशा ही बिष्ट परिवार के लोगों के बनाए गए इस रूल के खिलाफ था इतने साल बीद गये लेकिन मैं अभी तक इस रूल को चेंज नहीं करवा पाया हूँ लेकिन मैं जल्द ही तुम्हारी तरह बाकी सभी organization में काम करने वाली लड़कियों को इस विसफोटक चिप से आजाद करवा दूँगा निखिल ने जैसे ही महिर की बात सुनी निखिल ने बीच में ही महिर को टोकते हुए कहा महिर सर आपको अपने बड़े बूलों के द्वारा बनाए गए इस रूल के बारे में ज्यादा कुछ नहीं बोलना चाहिए क्योंकि अगर आपके बुज़ूर्गों ने ये रूल बनाया है तो जरूर इसके पीछे कोई तो बड़ी वज़े रही होगी और जहां तक मेरा मानना है इसे आप पूरी तरह से खत्म भी नहीं कर सकते क्योंकि आपके डैड ऐसा होने नहीं देंगे क्या मिहिर अपना प्रॉमिस पूरा कर पाएगा और काव्या को उस विस्वोटक चिप से आजाद करवा पाएगा क्या निखिल जो बोल रहा है वो सच है मिहिर की डैड मिहिर को ये रूल चेंज नहीं करने देंगे जानने के लिए सुनते रहिए रईस जादा सिर्फ और सिर्फ पॉकेट एफम पर